दुनिया भर में अपनी मधुर आवाज़ से अपनी गायकी का जादू चलाने वाले मशहूर संगीतकार mozartofmadras A R Rahman Bharat के उन कलाकारों में से है जिन्होंने पूरी दुनिया में अपना नाम कमाया है। उनका संगीत हमेशा से अलग माना जाता रहा है। रहमान की लाइफ काफ़ी उतार चढ़ाव भरी रही, लेकिन उनकी लव लाइफ काफ़ी दिलचस्प है। वह अपनी पत्नी sairabano से बेइंतहा मोहब्बत करते हैं। लेकिन क्या आप जानते हैं, उन्होंने शादी के लिए अपनी माँ से तीन शर्तों पर खरी उतरने वाली लड़की ढूँढने को कहा था। पूरी दुनिया में A R Rahman के नाम से अपनी पहचान बनाने वाले A R Rahman का असली नाम दिलीप कुमार है। बता दें कि A R Rahman ने धर्मांतरण कर अपना नाम बदल लिया था, जो कई मौके पर उनके लिए एक चर्चा का विषय भी रहा है। अपने संगीत से लोगों के दिलों में बस जाने वाले रहमान को संगीत अपने पिता से विरासत में मिला है। उनके पिता भी संगीतकार थे। A R Rahman ने लव मैरिज नहीं की थी, लेकिन उन्होंने शादी के लिए अपनी मां करीमा बेगम को अपनी पसंद के बारे में सब कुछ बता दिया था कि उन्हें अपनी होने वाली पत्नी में क्या-क्या गुण चाहिए। उनको जैसी लड़की चाहिए थी, मां ने अपने बेटे के लिए वैसी ही लड़की ढूँढने का बीड़ा उठा लिया था। पहला गुण यह था कि वह खूब पढ़ी लिखी हो। वह ऐसा इसलिए चाहते थे क्योंकि रहमान ने सिर्फ डिग्री तक की पढ़ाई की थी। दूसरा, उसे संगीत से प्रेम हो और तीसरा, वह बहुत शालीन होने के साथ-साथ खूबसूरत भी हो। इन सभी खूबियों से भरपूर लड़की तलाशना बेहद मुश्किल था रहमान के माँ के लिए, क्योंकि ये तीनों गुण एक में मिलना आसान नहीं था। लंबी खोजबीन के बाद रहमान की माँ एक दिन चेन्नई के एक बिजनेसमैन के घर अपने बेटे का रिश्ता लेकर पहुंची। बिजनेसमैन की दो बेटियां थीं, जिनका नाम मेहर और sairabano था। वह देखने तो उनकी छोटी बेटी मेहर को गए थे। अब इत्तेफाक कहे या किस्मत का लिखा, रहमान की माँ को वे सभी गुण उनकी बड़ी बेटी sairabano में नजर आए। तो फिर क्या था, सोने पर सुहागा। उन्होंने तुरंत मेहर के पिता से उनकी बड़ी बेटी sairabano के रिश्ते की बात रख दी थी। ईयर 1995 में A R Rahman और sairabano शादी के बंधन में बंध गए। बता दें कि शादी के समय रहमान 27 जबकि सायरा 21 इयर्स की थी। शादी के बाद जब दोनों ने एक दूसरे को करीब से जाना तो उनका प्यार भी उतना ही गहरा हो गया। A R Rahman ने भारतीय सिनेमा में संगीत को नए आयामों तक पहुंचाया है। A R Rahman अपने करियर में एक बार ऑस्कर अवार्ड, चार राष्ट्रीय फिल्म अवार्ड, दो एकेडमी अवार्ड, दो ग्रैमी अवार्ड, एक baftaawards और गोल्डन ग्लोब अवार्ड हासिल कर चुके हैं। A R Rahman का चेन्नई में अपना खुद का music स्टूडियो भी है। चलो जल्द ही मिलते हैं नए वीडियो के साथ Global Encyclopedia में।